Chapter 30 probability, exercise 30.5, question number 25. A and B take turns in throwing two dice. The first to throw 9 being awarded the prize. Show that their chance of winning are in the ratio nine is to eight. देखो क्वेश्चन ये है कि दो बंदे हैं इधर ए और बी, क्या करना है इन्होंने, इन्होंने दो डाइस फेंकने हैं, ठीक है। अगर उनमें 9 आया, 9 मीन्स 9 तो तभी आ सकता है जब उनका सम 9 आएगा। अगर इन दोनों में 9 आ गया, जिसका पहले आया वो इस गेम को जीत जाएगा और उसको उसका प्राइज मिलेगा। तो कहता है कि जो जीतने की, जीतने की PROBABILITY है वो नाइन इस टू एट होनी चाहिए, ठीक है। मतलब एक ए और बी की मिला के नाइन इस टू एट में ये रेशो होनी चाहिए इसकी। तो हम देखो क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे ले लेते हैं कि अगर 9 आएगा, सम 9 कब आ सकता है, सम इज 9। देखो सम 9 कब होता है, या तो 3 6 हो, या तो फोर, अ, फोर फाइव हो, या 5 4 हो, या थ्री, अ, सिक्स थ्री हो। अगर आप इन सबका सम करो, 3 प्लस 6 9, 4 प्लस 5 9, देखो सब 9 आ रहे हैं, तो ये बनेगा ना, अ, कितने हो गए टोटल, ये 1 2 3 4। और दो डाइज में टोटल कितने होते हैं, दो डाइज में 36 होते हैं सैंपल स्पेस उसकी, है ना। तो ये बनेगा 1/9। ये हमारी सक्सेस आ गई। अब देखो, और ये भी ले लो कि सम 9 नहीं आएगा तो उसकी PROBABILITY भी निकाल लो, सम इज नॉट 9, तो आपने क्या करना है, 1 माइनस कर देना है इसमें से, तो 9 में से 1 गया 8/9। ये कैसे आया, जैसे आप करते हो ना PROBABILITY of not A, not A की PROBABILITY कैसे निकालते हो, 1 माइनस पी ऑफ कर, ए करके, उसी तरह ये निकाला। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, हम, हम ना पहले ए को जिताएँगे और बी को हराएँगे, मतलब दोनों की निकालेंगे हम, एक ए को भी जिताएँगे और बाद में बी को भी। तो पहले हम ए को जिताते हैं कि ए के केस में 9 का सम आ गया, तो हम यहाँ निकालते हैं PROBABILITY A wins, PROBABILITY A wins. तो देखो ए कब जीतेगा, अगर जैसे ए ने दो डाइस को टॉस किया, अगर उसका सम 9 आ गया तो वो जीत गया। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि A wins in first throw, A wins in first throw.
A wins in first throw. लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि ए ने टॉस किया, नाइन नहीं आया, अब बी ने टॉस किया। देखो हम यहाँ पे ए को जिता रहे हैं तो हम बी के केस में हमेशा यही चीज़ लिखेंगे कि बी के केस में कभी भी नाइन नहीं आएगा सम, हम ये मान के चलेंगे। तो हमने दो डाइस को टॉस किया, ए के केस में नाइन नहीं आया, सम नाइन नहीं आया, फिर बी ने टॉस किया तो बी के केस में भी नहीं आया। अब तीसरी बारी थी ए की, तो ए ने किया, सम नाइन आ गया, तो ए कब जीता? अब ए विंस इन, देखो ना पहले ए ने टॉस किया, नाइन नहीं आया सम, फिर बी ने किया, बी का तो हमने नाइन लाना ही नहीं है तो बी का भी नहीं आया। अब ए ने किया टॉस, तो ए का नाइन आ गया, तो first second third, A wins in third throw. अब अगला केस कौन सा हो सकता है? देखो अगला केस ये हो सकता है कि ए ने टॉस किया, नाइन नहीं आया, बी का तो आना ही नहीं है, बी का भी नाइन नहीं आया, फिर ए ने टॉस किया, नहीं आया, अब दोबारा बी की बारी, बी ने टॉस किया, सम नाइन नहीं आया, अब ए की बारी, ए ने टॉस किया तो नाइन आ गया, तो एक दो तीन चार पाँच, तो A wins in, A wins in fifth throw. तो इसी तरह ये केस चलता जाएगा, प्लस सो ऑन, ये इन्फिनिटी तक जाएगा। कहाँ तक जाएगा? इन्फिनिटी तक। अब A wins in first throw, A ने ए के फर्स्ट थ्रो में नाइन, सम नाइन आ गया, तो सम नाइन आने की PROBABILITY कितनी है? वन बाय नाइन। अब दूसरा case, A wins in third throw, A तीसरे थ्रो में जीता, मतलब कि पहले केस में उसका सम नाइन नहीं आया, दूसरे में भी नहीं आया, तीसरे में आया, तो पहले में नहीं आया PROBABILITY एट बाय नाइन, दूसरे में भी नहीं आया तो उसकी भी PROBABILITY एट बाय नाइन, और तीसरे में भी नाइन आया सम, तो सम आने की PROBABILITY वन बाय नाइन। अब अगला केस है A wins in fifth throw, तो फिफ्थ थ्रो में क्या हुआ कि ए ने डाइस को, दो डाइस को टॉस किया, सम नाइन नहीं आया, इसमें भी नहीं आया, इसमें भी नहीं आया, इसमें भी नहीं आया और इसमें आया, मतलब इन सब में इसको फेलियर, फेलियर मिले, तो इन सब की PROBABILITY क्या होगी? एट बाय नाइन, इसकी भी एट बाय नाइन, इसकी भी एट बाय नाइन, इसकी भी और इसकी भी। तो ये सब मिला के हम इसको पता क्या लिखते हैं, एट बाय नाइन की पावर फोर, एट बाय नाइन की पावर फोर इंटू, अब ये बचा, इसमें इसका सम नाइन आ गया, तो सम नाइन आने की PROBABILITY वन बाय नाइन, और ये चलता जाएगा प्लस सो ऑन। तो PROBABILITY ऑफ ए विंस, अब आपने इन सबको प्लस करना है, इसको लिखो वन बाय नाइन, इसको लिखो एट बाय नाइन का होल स्क्वायर into one by nine, eight by nine की power four into one by nine. अगर आप ध्यान दो ये जीपी सीरीज बन रही है। क्या बन रही है? GP series. GP series में क्या करना होता है, कैसे पता चलता है कि जीपी सीरीज बन रही है, मैं आपको बता देता हूँ। जिसको पता है तो अच्छी बात है, जिसको नहीं पता वो देख लो। जीपी सीरीज को कहते हैं ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। इसमें क्या होता है, अगर आपके पास जैसे टू, फोर, एट, सिक्सटीन कुछ इस हिसाब की सीरीज दी हुई है, अगर आप फोर को टू से डिवाइड करो तो क्या आएगा? टू। एट को फोर से डिवाइड करो तो कितना आएगा? टू। सिक्सटीन को एट से डिवाइड करो तो कितना आएगा? टू। सेम अगर आप यहां पर भी यही करो, इसको इससे डिवाइड करो, इसको इससे डिवाइड करोगे तो आएगा एट बाय नाइन का होल स्क्वायर। इसी तरह इसको इससे डिवाइड करोगे, ये और ये कटेगा और यहाँ चार है, दो कट जाएंगे, तो यहाँ पे भी एट बाय नाइन का होल स्क्वायर आएगा। तो ये भी जीपी सीरीज बन रही है, लेकिन ये इनफाइनाइट जीपी सीरीज है। इनफाइनाइट जीपी सीरीज का देखो सम का क्या फॉर्मूला होता है। इनफाइनाइट जीपी सीरीज का सम का फॉर्मूला होता है A upon one minus R. क्या फॉर्मूला होता है? A upon one minus R. A होता है यहाँ पे फर्स्ट टर्म, तो यहाँ वैल्यू डालो। ए क्या है यहाँ पे? वन बाय नाइन, और आर, आर क्या होता है? कॉमन रेशो, मतलब सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो। तो सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करोगे, एट बाय नाइन का whole square into one by nine upon one by nine, ये कटेगा तो पीछे रह जाएगा एट बाय नाइन का होल स्क्वायर। तो यहाँ लगाओ ये फॉर्मूला, ए की जगह one by nine upon one minus R, R कितना है? एट बाय नाइन का होल स्क्वायर। ये बनेगा वन बाय नाइन, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, नाइन का स्क्वायर एटी वन। इनका एलसीएम लो, एटी वन इधर आएगा, एटी वन में से इसके नीचे वन रख लो, एटी वन में से सिक्सटी फोर गए कितने बचते हैं? Seventeen, seventeen upon eighty one. इसका रेसिप्रोकल करो वन बाय नाइन, इसका रेसिप्रोकल एटीन वन अपॉन सेवनटीन, ये इससे कैंसिल, तो नाइन बाय सेवनटीन आ गया हमारी ए की PROBABILITY. तो PROBABILITY ऑफ ए विंस। लेकिन अभी हमें बी की भी निकालनी है, फिर हमें दोनों की रेशो निकालनी है, रेशो ये प्रूफ करनी है। तो देखो बी की PROBABILITY निकालने के लिए क्या करना है आपने, ये काफ़ी सिंपल है, इसको ए से माइनस कर दो, one minus PROBABILITY of A wins, तो वन माइनस ए विंस की PROBABILITY nine by seventeen, LCM लो इसका, इसके नीचे वन, सेवनटीन में से नाइन गए एट। अब हमें दोनों की रेशो निकालनी है, रेशियो निकालनी है PROBABILITY of A wins upon PROBABILITY of B wins. A की PROBABILITY nine by seventeen, B की PROBABILITY एट बाई सेवनटीन, तो ये और ये कैंसिल, तो आंसर आ गया नाइन इज टू एट। आप देखो यही प्रूफ करना था। तो ये होगी हमारी एग्जाम्पल, अ, क्वेश्चन 25 का प्रूफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या दिया है, A B and C in order toss a coin. क्या करना है, ए बी सी ने, तीन बंदे हैं, इनने एक कॉइन को टॉस करना है, एक कॉइन को क्या करना है, टॉस करना है। आगे देखो, the one to throw a head wins, जिसका कॉइन में से हेड आ गया वो जीत जाएगा। समझ आया? ए बी सी ने तीनों ने कॉइन को टॉस करना है, जिसका पहले हेड आ गया वो जीत गया, ठीक है। What are their respective chances of winning assuming that the game may continue indefinitely. मतलब हमें यहाँ पे तीनों की PROBABILITY निकालनी है कि ए को भी ए, ए विंस या बी विंस और सी विंस, तीनों को हमें तीनों की PROBABILITY निकालनी है, इनकी विनिंग की PROBABILITY यहाँ पे फाइंड करनी है। तो देखो पहले तो आप एक चीज़ देख लो कि PROBABILITY क्या होगी इसमें, अगर हेड आया तो वो जीत जाएगा। तो हेड की PROBABILITY क्या होती है, एक कॉइन में दो फेसेस होते हैं, एक हेड होता है एक टेल होता है। तो हेड वाला फेस एक है और टेल वाला फेस दो है, तो कितने हो गए, टू हो गए। और नॉट हेड मतलब नॉट हेड मीन्स टेल, तो टेल की PROBABILITY कितनी होगी, वो भी सेम होगी वन बाई टू। अब पहला केस हम लेंगे कि हम ए को जिता रहे हैं, ए विंस। तो देखो, देखो ए ने कॉइन को टॉस किया, हेड आ गया, पहले केस में हेड आ गया, तो पहला केस लेते हैं हेड, ठीक है। अब दूसरा केस, ए ने तभी कॉइन को टॉस करना है जब हेड नहीं आएगा, है ना। अब हेड ए के ए ने कॉइन को टॉस किया, हेड नहीं आया, क्योंकि हमें सारे केसेस लेने होते हैं। पहला वाला केस लिया, ए ने हेड आ गया, ठीक है। दूसरा केस लिया कि ए का हेड नहीं आया, अब बी की बारी, मान लो बी ए का टेल आ गया, अब बी की बारी। हमने यहाँ पे ए को जिताना है, तो हमने बी और सी की बात अभी नहीं करनी है, वो बाद में करेंगे। तो बी ने कॉइन को टॉस किया, उसका भी टेल आया। फिर सी, सी ने कॉइन को टॉस किया, उसका भी टेल आया। अब ए की बारी, ए ने टॉस किया तो हेड आया, है ना। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं ए, ए कब जीता, फोर टॉस में, तो टी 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 एच ये बनेगा, ठीक है। अच्छा, अब ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पर हेड ना आए, टेल आ जाए, है ना, ये केस भी हो सकता है, जैसे यहाँ तीनों में टेल आया, अब यहाँ पर भी टेल आ सकता है। अब अगला केस क्या होगा, अब बी की बारी है, बी के, बी के केस में तो टेल आएगा और सी के केस में भी टेल ही लाना है। अब आ जाओ ए की बारी, ए ने टॉस किया कॉइन को, फिर से हेड आ गया, तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार इसमें टेल आया, तीन एक दो तीन चार पाँच छः, और यहाँ पे हेड आ गया, और प्लस सो ऑन ये चलता जाएगा, इन्फिनिटी तक चलता जाएगा। अब देखो हेड की PROBABILITY वन बाई टू, यहाँ पे देखो कितने टेल हैं, एक दो तीन, तो टेल की PROBABILITY है, ये PROBABILITY ऑफ टेल है, वो क्या होगा वन बाई टू का होल क्यूब, क्योंकि तीन है ना, एक दो तीन तभी क्यूब लिखा, और हेड की PROBABILITY वन बाई टू। अब आ जाओ टेल पे, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये बनेगा वन बाई टू की पावर सिक्स और हेड की one by two plus so on infinity तक जाएगा ये। अच्छा, अगर आप चेक करो ये फिर से जीपी सीरीज है, तो जीपी सीरीज हो तो आपने ये वाला फॉर्मूला लगाना है, A upon one minus R. A यहाँ पे होगी फर्स्ट टर्म, ए क्या है first term, one by two upon one minus R. R कितना होगा, सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, वन बाई टू का cube into one by two upon one by two, तो पीछे क्या बचेगा वन बाई टू का क्यूब, वो बनेगा one minus one by eight. इसका एलसीएम ले लो, एट आएगा, एट में से वन गए सेवन बाई एट, इसका रेसिप्रोकल कर दो one by two eight by seven, तो कितना बनेगा ये फोर बाई सेवन। अब हम बी की PROBABILITY निकालेंगे। देखो यहाँ पर ना हम ए से माइनस नहीं कर सकते, मतलब जैसे हमने इसके पहले वाले क्वेश्चन में किया ना कि PROBABILITY of A wins equal to one minus PROBABILITY of A wins, क्योंकि यहाँ इसलिए नहीं कर सकते, यहाँ पे तीन केसेस हैं। अगर ये केस तभी करना होता है जब आपके पास दो केसेस हो, ये चीज़ हमेशा याद रखो, यहाँ करोगे तो नहीं फायदा होगा कोई। तो अब बी विंस, अब हमें बी को जिताना है, ठीक है, तो ध्यान दो, ए ने टॉस किया क्वाइन, क्वाइन को टॉस किया, अब ए और सी को हमें मतलब टेल में दिखाना है, इस बार ए और सी को हमें हराना है, बी को जिताना है। तो ए ने क्वाइन को टॉस किया, टेल आ गया, बी ने किया तो हेड आ गया, तो क्या लिख सकते हैं PROBABILITY of tail head plus. अब अगला केस कब हो सकता है कि जब ए ने कॉइन को टॉस किया टेल आया, तो बी ने भी, बी का भी टेल आ सकता है ना, ठीक है ना। तो अब दूसरा केस ये भी हो सकता है कि बी का टेल आ जाए। अब सी ने कॉइन को टॉस किया, सी का तो टेल आएगा ही आएगा। अब ए ने किया, ए ने किया तो क्या आएगा टेल। अब बी की बारी, बी ने किया तो हेड आ गया, ठीक है। तो ये क्या बनेगा, कितने आगे चार, एक दो तीन चार हेड। अब अगला केस, यहाँ पर इस बार टेल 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 टेल, यहाँ टेल कर दो। अब अब यहाँ पे अगली बारी सी की, सी के केस में टेल आया, ए की बारी, ए के केस में हेड आया, फिर बी ने टॉस किया, नहीं ए का टेल ही आएगा, तो फिर से हेड आया इसका। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक सेकंड रुको, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ, हम ठीक है। तो सात केसेस हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक हेड आया, ठीक है। अब टेल की probability one by two, head की वन बाई टू, ये कितने हैं, एक दो तीन चार, वन बाई टू की पावर टू, चार हुए, और ये वन बाई टू, ये सात है, वन बाई टू की पावर सेवन और वन बाई टू। सेम ये वाला फॉर्मूला लगा दो, ये वाला। ए कितना है, ए बनेगा, ये फर्स्ट टर्म है, ए हो जाएगा वन बाई टू टू ज़ा फोर, और आर क्या होगा, इसको इससे डिवाइड करो, ये और ये कैंसिल होगा, एक वन बाई टू भी कैंसिल हो जाएगा, तो वन बाई टू का क्यूब हो जाएगा। ये बनेगा eight minus one, seven by eight, उल्टा करो इसको, one by four, eight by seven, तो टू बाई सेवन। अब आ जाओ सी की बारी, PROBABILITY ऑफ सी विंस। अब ए ने टॉस किया टेल आया, बी ने टॉस किया टेल आया, सी ने टॉस किया हेड आया, तो PROBABILITY of tail tail head. Next, अब ए बी, ए ने टॉस किया टेल आया, बी ने टॉस किया टेल आया, सी ने टॉस किया फिर टेल आया। अब ए को तो टेल ही आएगा, बी का भी टेल आएगा, सी का हेड आएगा। दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच, अगला वाला निकाल लेना, ठीक है, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ। ये आएगा one by two, one by two का स्क्वायर वन बाई टू, एक दो तीन चार पाँच, वन बाई टू की पावर फाइव वन बाई टू, और अगला आएगा वन बाई टू की पावर एट वन बाई टू। ये फर्स्ट टर्म है, फोर टू ज़ा एट, वन माइनस इसको इससे डिवाइड करोगे, ये और ये कटा, तीन बचेंगे, वन बाई टू की पावर थ्री। इसको सॉल्व करो, सॉल्व करके वन बाई सेवन आएगा, देख लेना इसको। तो ये हो गया हमारा question complete. Question number twenty seven आपका सेम है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की तरह, और ट्वेंटी एट सेम है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की तरह। तो इसके बाद जो क्वेश्चन बचे हैं हमारे, इसके बाद जो क्वेश्चन बचे ट्वेंटी नाइन से थर्टी सिक्स, ये आपके सारे होमवर्क है। इसमें से जो क्वेश्चन आपको नहीं समझ आएगा आप हमें कमेंट करके बताना, उसमें लिख के बताना कि कौन सा नहीं समझ आया, उस पर हम आपके लिए वीडियो दोबारा बनाएंगे। लेकिन एक बार ट्राई करो, अगर नहीं होते फिर हम दोबारा इस पर वीडियो बनाएंगे।